नमस्कार दोस्तो, स्वाकत है आप सबिका हमारी चैनल कोसी ऐलक्रोनिक्स में दोस्तो, आज की वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं 8x24 का जो प्लेन सरकल होता है, वो कैसे बनाते हैं इसे पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि स्वास्तिक का कैसे बनाते हैं तो बहुत लोगों का बहुत सारा कमेंट आया तो मैंने सोचा कि 8x24 का मेरे पाद Simple Circle का भी पड़ा हुआ है तो मैं इस पे भी एक वीडियो बना दूँ ताकि जिनको भी ये Simple वाला Circle खुद से अपने घर पे बनाना है उस पे details में वीडियो आते रहता है और आपका कोई अगर कोई feedback है तो आप अपना comment भी नीचे कर सकते हैं ताकि उसके according मैं आगे फिर वीडियो में सुधार कर सकूँ या उस topic पे वीडियो ला सकूँ तो चलिए सुरू करते हैं यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि total यहाँ पे ऐसा 24 लाइन है एक लाइन में 8 LED है ठीक है और ऐसा 24 लाइन है इसलिए इसको बोलते है 8 by 24 circle ठीक है यह जो मेरा matrix है यह 3 by 3 feet में बना हुआ है और यह जो मैंने seat यूच किया है वो poly seat है और यह जो है laser cutting से hold किया हुआ है अगर आपको यह seat चाहिए तो आप यह हमारे से मंगवा सकते हैं यह आपको courier से मिल जाएगा यह seat 400 रुपे का पड़ता है ठीक है इसमें एक दम आपको hold किया हुआ मिलेगा perfect LED अच्छे से lock हो जाएगा और आप LED निकालना भी चाहें तो वो भी बहुत आसान है ठीक है और बहुत लोग पूछते हैं कि surprise भी बताते चलो साथ में और इसमें जो controller लगे हुए उसके controller के price से 250 रुपे है ठीक है और इसमें जो आपको power supply का need होगा या तो आप 10 ampere लगा सकते हैं या या आप 20 ampere लगा सकते हैं तो मैंने यहां पर 20 ampere का लगा रखा है testing purpose के लिए ठीक है अब हम लोग इसके जो है background में wiring में जाएंगे फिर इससे related designs में जाएंगे ठीक है और बहुत लोग नहीं से पहले मेरे से स्वास्तिक वाला seat मंगाया है और वो लोग अपना-पना बनाई भी है board तो अगर उनमें से कोई ये वीडियो देख रहा हो तो वो अपना feedback नीचे डाले कि उनको seat कैसा मिला उनको product मैंने जो डिलिवर किया courier से उसका response कैसा है जो दिखाया वही product मिला या कुछ और मिला ठीक है ठाकि औरो को भी साइदा हो सके ठीक है तो अब हम लोग चलेंगे wiring पार्ट पे दोस्तो हम आगए wiring पार्ट पे तो मैं थोड़ा explain करना चाहूंगा कि यहाँ पर आप देख पारें ये controller लगा हुआ है मेरा इस controller को भी निकाल देते हैं और यहां से जो मेरा LED स्टार्ट हुआ है तो LED स्टार्ट जहां से करेंगे आपको एक दो एक्स्ट्रा वायर मिलेगा तो उसको मैंने क्या किया है लाल और ब्लैक वायर के help से external power supply से इसको जोड़ दिया है और यह LED आपका यहां से ऐसे लगाना है और फिर यह इधर आया है फिर इसको घुमा करके ले जाना है और घुमा करके ले जाने के बाद यहां पर फिर यह घूम जाएगा ठीक है यह S connection होता है, कहीं पर आपको card code कुछ नहीं करना है, घुमा के ले जाना है, ऐसे करते करते, पूरे में LED लगा देना है, इस टाइप से, और आपको इस टाइप से बन जाएगा, फिर आपको देखें, यहाँ पर दो LED का joint है, और वहाँ पर फिर दो extra wire निकलेगा, तो जहाँ जहाँ दो extra wire निकलेगा, आप क्या करेंगे उसको, power supply का जो आप wire यूज की है, उसमें जोड़ देंगे, हाँ ध्यान रहें कि पतला wire यूज नहीं करना है, कम से कम 1.5 mm का DC जो multi gauge वाला wire होता है, वो वाला यूज करेंगे, तो आपका better performance रहेगा, ठीक है, यह बहुत simple ही circle थ अगर आपका LED बीना connector का है, extra बच रहा है, तो आप उसको काट लेंगे, यहां से, उसको कहीं reuse कर सकते हैं, ठीक है, तो अब हम लोग इसके design को देखेंगे, और उसके बाद, आप लोगो जिनको भी पसंद होगा, तो आप हमें order कर सकते हैं, या हमारे website से खड़ी सकते हैं, या आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं, ठीक है, तो और इससे related आपको कुछ और जैसे नहीं समझ में आया, तो आप नीचे comment करें, मैं खोसिस करूँगा कि आप लोगों को reply देने के लिए, कर सकते हैं, तो आपको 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 कर सकते हैं, त झाल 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 झाल